तो दोस्तों आज रिलायंस इंडस्ट्रीज की छियालीसवीं एजीएम थी, जिसके अंदर जियो फाइनेंशियल के शेयर को लेकर काफी सारे अनाउंसमेंट होते हुए हमें देखने को मिले हैं। मतलब जो जियो फाइनेंशियल कंपनी है इसका पूरा रोड मैप बताया है और उसके अलावा जो जियो का आईपीओ, जियो टेलीकॉम का आईपीओ और रिलायंस रिटेल का आईपीओ, उसकी डेट्स वगैरह अनाउंसमेंट हुई है या नहीं हुई है उसके बारे में भी जानकारी लेंगे। उसके अलावा दोस्तों अभी जो रिसेंट आईपीओ चल रहे हैं, विष्णु प्रकाश आर पुंगलिया के आईपीओ को बहुत ही बंपर और जबरदस्त सब्सक्रिप्शन मिला है, तो इसके अंदर हमारे अलॉटमेंट के चांसेस कितने हैं, लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम क्या चल रहा है, वो सारी चीजें जानेंगे। इसके अलावा कल की तारीख में एरोफ्लेक्स इंडस्ट्रीज के आईपीओ है, उसका अलॉटमेंट स्टेटस आने वाला है, उसका भी लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम जानेंगे। पिरामिड टेक्नोप्लास्ट का आईपीओ कल की तारीख में लिस्टिंग है, लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम क्या है, लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए। उसके अलावा दोस्तों बाकी सारे जो अभी SME IPO चल रहे हैं उनकी भी डिमांड काफी अच्छी बन रही है, तो उन सारी चीजों के बारे में इस वीडियो के अंदर हम जानकारी लेंगे। फर्स्ट हाफ के अंदर हम जियो फाइनेंशियल के शेयर और एजीएम के बारे में बात करेंगे और सेकंड हाफ के बारे में जो अभी रिसेंट आईपीओ चल रहे हैं उनके ग्रे मार्केट के प्रीमियम और सब्सक्रिप्शन के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा। Telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और दोस्तों ऐसे आईपीओस वगैरह में अप्लाई करने के लिए, शेयर्स खरीदने के लिए आपके पास डीमेट अकाउंट नहीं है तो बिल्कुल फ्री में डीमेट अकाउंट खुलवाने की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें जियो फाइनेंशियल के शेयर को लेकर, आज की Reliance AGM के अंदर काफी सारे अनाउंसमेंट होते हुए हमें देखने को मिले हैं, पूरा रोड मैप बताया गया है इस एजीएम के अंदर। तो सबसे पहले उन्होंने जियो फाइनेंशियल के शेयर को लेकर अनाउंसमेंट किया था कि भाई ये लेंडिंग बिजनेस के अंदर भी उतरने वाले हैं, जैसा बजाज फाइनेंस जो लेंडिंग का बिजनेस कर रहा है, लोन, पर्सनल लोन है, एसएमई लोन्स वगैरह है, जिसके अंदर बोरोइंग्स, इन्वेस्टमेंट, एसएमई लोन के बारे में जानकारी दी गई है। फिर दूसरा जो जियो फाइनेंशियल के अंदर में जो बिजनेस आने वाला है, ये ज्वाइंट वेंचर करने वाले हैं ब्लैक रॉक के साथ। ब्लैक रॉक के साथ ज्वाइंट वेंचर करेंगे और ये म्यूचुअल फंड के बिजनेस, एएमसी बिजनेस के अंदर उतरने वाले हैं। तो ये टेक लेड इन्वेस्टमेंट सॉल्यूशन वगैरह प्रोवाइड करवाएंगे, मतलब जो भी इनका प्लेटफॉर्म वगैरह होगा वो हाईली डिजिटलाइज और टेक्नोलॉजी बेस्ड होगा। और इसके अंदर ब्लैक रॉक के सीईओ भी आए थे, वीडियो कॉन्फ्रेंस के अंदर जुड़े थे, जिनका नाम है लैरी फिंक। तो उन्होंने भी जानकारी दी कि भाई जियो फाइनेंशियल जो है भाई ये डिजिटल और टेक्नोलॉजी वाली जो जिम्मेदारी है वो जियो फाइनेंशियल संभालेगा और लोकल मार्केट का जो नॉलेज है जियो फाइनेंशियल को, रिलायंस इंडस्ट्रीज को, उससे उनको काफी फायदा होगा। तो ये सारी जिम्मेदारी जियो फाइनेंशियल की रहेगी। और ब्लैक रॉक की क्या जिम्मेदारी रहेगी? ब्लैक रॉक की जो जिम्मेदारी रहेगी, जो ग्लोबल इन्वेस्टमेंट एक्सपर्टीज है इनके साथ, और उसके अलावा जो रिस्क मैनेजमेंट एक्सपर्टीज है और एएमसी बिजनेस कैसे चलाना है, तो ये सारी चीजें जो है ब्लैक रॉक संभालेगा, इसकी जिम्मेदारी ब्लैक रॉक पर रहेगी। तो ये क्या है कि पूरा टेक्नोलॉजी ड्रिवन डिजिटल प्लेटफॉर्म लाएंगे जिसके अंदर बहुत ही इजीली हम इन्वेस्टमेंट कर पाएंगे, बहुत ही यूनिक और डेवलप प्लेटफॉर्म होगा इनका। देखिए रिलायंस उतर रहा है किसी भी चीज में तो बहुत ही जबरदस्त तरीके से उतरेगा, बहुत ही जबरदस्त तरीके से मार्केट को कैप्चर भी करेगा। जैसे जियो टेलीकॉम, मतलब जो जियो सिम ने एयरटेल और वोडाफोन को कैसे पीछे छोड़ा, उस तरह से ये मतलब एग्रेसिवली बिजनेस के अंदर उतरेगा। और उसके अलावा डिजिटल पेमेंट अडॉप्शन जैसे फोन पे, गूगल पे, पेटीएम के जो भी बिजनेस है उनकी तरह भी ये बिजनेस करेगा। तो तीसरा ये बिजनेस है। और ये जितने भी प्लेटफॉर्म्स बनाएंगे तो ब्लॉकचेन बेस्ड प्लेटफॉर्म्स बनाएंगे जिसके अंदर हाई सिक्योरिटी होगी और जो भी ट्रांजेक्शन होंगे कस्टमर्स के ट्रांजेक्शन वो पूरे सिक्योर रहेंगे, कोई भी जानकारी इधर उधर नहीं होगी। तो ब्लॉकचेन बेस्ड होंगे इनके प्लेटफॉर्म्स, मतलब जो कस्टमर का डेटा है पूरा सिक्योर रहेगा। फिर इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि भाई Jio Financial JFS will enter in insurance business, जो भी ये डिजिटल इंश्योरेंस है या लोकल इंश्योरेंस है इसके अंदर उतरेंगे, जैसे पॉलिसी बाजार है। और उसके अलावा ये पार्टनरशिप करेंगे, जो भी ग्लोबल पार्टनर्स है, जो भी बड़ी बड़ी फर्म्स है इंश्योरेंस की, उनके साथ पार्टनरशिप करेंगे। जैसे ब्लैक रॉक के साथ इन्होंने एएमसी म्यूचुअल फंड बिजनेस के अंदर पार्टनरशिप की, वैसे ही इंश्योरेंस बिजनेस के अंदर भी ये पार्टनरशिप करने वाले हैं। तो ये जियो फाइनेंशियल को लेकर चार मेन बिजनेस का इन्होंने अनाउंसमेंट किया है। तो ये अनाउंसमेंट तो पहले ही हो गई थी, देखिए ये चीज कोई नई नहीं है, पहले ही इन्होंने ये चीज बता दी थी, पर इसके अंदर कोई नई चीज नहीं बताई है, सिर्फ इन्होंने कंफर्म किया है कि ये बिजनेस के अंदर हम उतर जाएंगे। आगे मैं इसके आपको नेगेटिव पॉइंट्स भी बताऊंगा, पर और भी चीजें सुन लेते हैं। तो और इन्होंने ये भी कहा कि जैसे हमने जियो टेलीकॉम को खड़ा किया, रिलायंस रिटेल को खड़ा किया, इतना सक्सेसफुल बनाया है, उसी तरह से जियो फाइनेंशियल को भी, मतलब जेएफएस को भी इतना ही सक्सेसफुल बनाएंगे और उसके अलावा पूरे रिलायंस के इकोसिस्टम का हिस्सा बनाएंगे। तो ये बहुत अच्छी बात है, मतलब इनका प्लान तो तगड़ा है इसके पीछे, पर अब अनाउंसमेंट कब होती है इसी का ही इंतजार है। और इन्होंने तीन रीजन भी बताए ट्रिमेंडस सक्सेस के लिए, मतलब बहुत जबरदस्त तरीके से सक्सेस पाने के लिए तीन रीजन बताए कि भाई जियो फाइनेंशियल कैसे सक्सेस हो सकता है आने वाले दिनों में मार्केट के अंदर। तो इन्होंने पहला जो रीजन बताया कि भाई इनका डिजिटल फर्स्ट आर्किटेक्चर, जिससे क्या है कि मिलियंस ऑफ इंडियंस तक इनकी रीच जाएगी। और देखा जाए तो उनके पास ऑलरेडी इतनी जबरदस्त रीच है, जैसे हम जियो सिम यूज कर रहे हैं और इनका जो रिटेल का बिजनेस है, जियो मार्ट का ऑनलाइन बिजनेस है, तो काफी सारे रिटेलर्स और उसके अलावा जितने भी कस्टमर्स हैं उनके पास ऑलरेडी इनके पास काफी ज्यादा रीच है। और ये और भी ज्यादा डिजिटल फर्स्ट आर्किटेक्चर पूरा डेवलप करने वाले हैं, जिससे क्या है कि इनकी मिलियंस ऑफ इंडियंस तक रीच होगी आसानी से। तो ये क्या है कि कस्टमर एक्वायर करने में बहुत आसानी रहेगी इनके पास। दूसरा, ये बिजनेस जो है हाईली कैपिटल इंसेंटिव बिजनेस है, मतलब इसके अंदर बहुत सारा पैसा चाहिए होता है भाई। ये जो लेंडिंग उधारी देंगे उसमें भी पैसा चाहिए होता है, इंश्योरेंस वाला बिजनेस है, इन सारी चीजों में पैसा चाहिए होता है। पूरा फाइनेंस नाम ही फाइनेंस है, तो फाइनेंस के अंदर पैसे की जरूरत, कैपिटल की जरूरत रहती है। तो ये हाईली कैपिटल इंसेंटिव बिजनेस है। तो इनके पास आप देखिए स्ट्रॉन्ग कैपिटल फाउंडेशन है, एक तो रिलायंस इंडस्ट्रीज और जियो फाइनेंशियल की खुद की जो नेटवर्थ है एक लाख बीस हजार करोड़ रुपए की। तो ये one of the highest capitalised financial platform है, मतलब शुरुआत होते ही इसकी नींव काफी मजबूत है, तो ये इसके लिए और ज्यादा बेनिफिट हो जाता है। मतलब इन्होंने जो रीजन बताया, दूसरा रीजन ये है। फिर उन्होंने तीसरा रीजन अपने सक्सेस होने का बताया कि भाई Jio Financial is blessed with very strong board and management. जैसे केवी कामत जो पुराने आईसीआईसीआई के अंदर काम करते थे, अभी ये इसको संभालेंगे। पूरे जियो फाइनेंशियल के जो सीईओ चेयरमैन जो भी कहें वो अब केवी कामत है। और उसके अलावा ब्लैक रॉक दुनिया की बड़ी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट फर्म, वो भी इनके साथ अब जुड़ गई है, तो मैनेजमेंट और ज़्यादा मजबूत हो गया है। और उसके अलावा बहुत बड़े बड़े फाइनेंशियल जो इन्वेस्टर्स हैं और उसके अलावा बड़े बड़े फाइनेंशियल एक्सपर्ट्स हैं वो भी इनके साथ जुड़े हुए हैं। पूरी मैनेजमेंट टीम काफ़ी ज़बरदस्त है। तो आप ये कह सकते हैं मैनेजमेंट तो इनका काफ़ी तगड़ा है और उनके ऊपर मुकेश अंबानी तो है ही, इनका मैनेजमेंट काफ़ी बढ़िया है और इन्होंने जिस भी बिजनेस के अंदर भी हाथ डाला उनको बहुत ही बढ़िया तरीके से खड़ा किया है। तो ये इन्होंने तीन रीजन बताए कि भाई जियो फाइनेंशियल कैसे सक्सेस हो सकता है। आपको क्या लगता है, क्या ये जो तीन रीजन बताएं जियो फाइनेंशियल को और ज़्यादा आगे सक्सेस दिला सकते हैं या नहीं दिला सकते हैं, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। पर्सनली मुझे तो ऐसा लग ही रहा है कि भाई रिलायंस इन चीज़ों में सक्सेस हो ही जाएगा। तो ये पूरा रोड मैप बताया है जियो फाइनेंशियल कंपनी को लेकर, तो ये बहुत ही बढ़िया रोड मैप है, शानदार है। अगर इन बिजनेस के अंदर उतरता है और अग्रेसिवली उतरता है, जल्दी इसके अंदर उतरता है, तो जल्दी से जल्दी जियो फाइनेंशियल के जो शेयर होल्डर्स हैं उनको भी फायदा देखने को मिलेगा। कॉस्ट ऑफ सर्विस भी रिड्यूस करेंगे, जैसे म्यूचुअल फंड के अंदर जो भी कॉस्ट वगैरह लगती है, इंश्योरेंस वगैरह के अंदर या किसी भी बिजनेस के अंदर जो भी कॉस्टिंग है उसको रिड्यूस करेंगे ये। मतलब शुरुआत के अंदर बहुत बढ़िया कंपटीशन बनाने वाले हैं मार्केट के अंदर। फिर उसके अलावा जो ये रोड मैप पूरा बताया है उसके अंदर मुझे कुछ नेगेटिव पॉइंट्स भी लगे। नेगेटिव पॉइंट्स क्या लगे कि भाई जितने भी इन्होंने बिजनेस की अनाउंसमेंट की है इसकी कोई डेट वगैरह, लॉन्च डेट वगैरह नहीं बताई है। तो लॉन्च डेट बताई नहीं है तो इससे क्या है कि लोगों के मन में कंफ्यूजन है। ये सारी चीजें तो ऑलरेडी पहले से ही पता थी लोगों को भाई इस बिजनेस के अंदर उतरने वाले हैं, पर इन्होंने क्या है कि पूरा कंफर्मेशन दे दिया कि भाई इन बिजनेस के अंदर हम उतरेंगे ही, पर लॉन्च डेट नहीं बताई। एक तो ये नेगेटिव पॉइंट लगा। फिर दूसरा मुझे ये नेगेटिव पॉइंट लगा, ये जितने भी ये सर्विस ला रहे हैं लेंडिंग बिजनेस की, एएमसी मतलब म्यूचुअल फंड वाले बिजनेस है, और उसके अलावा डिजिटल पेमेंट बिजनेस है, या उनको कहते हैं इंश्योरेंस वाला बिजनेस है, तो इसके अंदर कोई भी ऐप या इन्होंने वेबसाइट वो भी कोई लॉन्चिंग नहीं की है, और ये वेब ऐप या वेबसाइट कब लॉन्च होगी इसको लेकर भी कोई भी जानकारी नहीं दी है। तो ये भी थोड़ा नेगेटिव पॉइंट लगा इसके अंदर मुझे। देखिए जो चारों बिजनेस अनाउंस की ये तो सबको पहले से ही पता थे, मतलब कोई नई बात नहीं है, पर लॉन्च डेट वगैरह भी अनाउंसमेंट होनी चाहिए थी। अब मुझे लगता है कि जल्दी ही इनकी लॉन्च डेट वगैरह अनाउंसमेंट हो जाएगी, क्योंकि अब रिलायंस किसी चीज़ में उतरा है तो भाई ऐसे बिना तैयारी के साथ तो उतरा नहीं होगा। जल्दी ही मुझे लगता है कि इनकी लॉन्च डेट वगैरह सारी चीज़ें अनाउंसमेंट होते हुए हमें जल्दी ही देखने को मिल सकती है। अगर जल्दी नहीं होती है फिर क्या है कि जियो फाइनेंशियल के शेयर पर बहुत ज़बरदस्त इफेक्टिव पड़ सकता है, मतलब हो सकता है शेयर थोड़ा सा डाउन जाए, क्योंकि लॉन्च डेट जब तक अनाउंसमेंट नहीं होती है, ऐप या वेबसाइट नहीं आती है, बिजनेस क्लियर नहीं दिखता है, तब तक क्या है कि इन्वेस्टर्स का भरोसा नहीं आता है उस शेयर के ऊपर, उस कंपनी के ऊपर। जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स हैं वो भी क्या है कि अगर बिजनेस चालू होता है, मतलब बिजनेस चल रहा होता है, तो क्या है कि आसानी से भरोसा जता पाते हैं। तो ये जल्दी से जल्दी इनको करना पड़ेगा चालू। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और मुझे लगता है कि भाई डेढ़ से दो साल तो लगेंगे पूरा बिजनेस जो है इसको सेटअप करने में, पर इससे फिर ज़्यादा टाइम लेता है तो फिर थोड़ा नेगेटिव पॉइंट होगा इस कंपनी के लिए। फिर क्या है कि जो भी इन्वेस्टर्स ने पैसा लगाया उनको लंबा होल्ड करना पड़ेगा। फिर उसके अलावा दोस्तों जियो टेलीकॉम के आईपीओ की अनाउंसमेंट हुई है नहीं हुई है, तो उसके अंदर शायद जियो टेलीकॉम के आईपीओ को लेकर कोई भी अनाउंसमेंट होते हुए हमें देखने को नहीं मिले हैं। काफी लोगों को इंतजार था, पिछले दो तीन साल पहले ही जियो टेलीकॉम का आईपीओ लाने वाले थे, पर इसको लेकर अभी तक कोई भी अनाउंसमेंट होते हुए हमें नहीं देखने को मिली है इस एजीएम के अंदर। तो ये थोड़ी निराशाजनक बात है। और रिलायंस रिटेल के आईपीओ को लेकर भी कोई भी अनाउंसमेंट होते हुए नहीं देखने को मिली है, तो ये भी थोड़ा निराशाजनक बात लगी, क्योंकि जो जियो टेलीकॉम बिजनेस है और रिलायंस रिटेल का बिजनेस है बहुत ही जबरदस्त बिजनेस चल रहे हैं, मतलब ये टॉप बिजनेस है अभी जी रिलायंस इंडस्ट्रीज के, जो अभी वाकई में चल रहे हैं। जियो फाइनेंशियल तो अभी स्टार्ट करेगा, पर ये दोनों बिजनेस तो ऑलरेडी स्टैब्लिश बिजनेस है। तो ये था एजीएम के अंदर जो भी जियो फाइनेंशियल शेयर को लेकर अनाउंसमेंट होना था। और मैंने आपको ये भी बताया था कि भाई जियो टेलीकॉम के आईपीओ और रिलायंस रिटेल के आईपीओ को लेकर अभी तक कोई भी अनाउंसमेंट नहीं हुई है। तो ये थे सारे मेन मेन अपडेट्स जो मैंने आपको बता दिए हैं। वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो पसंद आया है, ये सारी जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें, इससे हमें काफी मोटिवेशन मिलता है ऐसी रिसर्च करके वीडियोस बनाने का। अब दोस्तों अभी जो रिसेंटली आईपीओ चल रहे हैं, विष्णु प्रकाश आर पुंगलिया के आईपीओ को बहुत ही बंपर और जबरदस्त सब्सक्रिप्शन मिला है। मतलब आज छप्पड़ फाड़ के पैसा बरसाया है क्यूआईबीज ने, क्योंकि अब आखिरी दिन ही क्यूआईबीज के पास था तो क्यूआईबीज ने आखिरी दिन बहुत ही बंपर पैसा बरसाया है। और मुझे उम्मीद भी थी कि भाई क्यूआईबीज बढ़िया पैसा बरसाएंगे क्योंकि इसकी डिमांड काफी अच्छी चल रही थी। तो ये टोटल सत्तासी पॉइंट बयासी गुना सब्सक्राइब हुआ है, टोटल उन्नीस हजार करोड़ रुपए लगे हैं तीन दिनों के अंदर। बहुत ही जबरदस्त और जमकर पैसा बरसा है विष्णु प्रकाश आर पुंगलिया के आईपीओ पर, जिसके अंदर क्यूआईबीज ने सबसे ज्यादा सब्सक्राइब किया है एक सौ इकहत्तर गुना और करीबन दस हजार करोड़ रुपए से ऊपर लगाए हैं क्यूआईबी पोर्शन ने अकेले। और उसके अलावा एनआईआई पोर्शन एक सौ ग्यारह गुना सब्सक्राइब हुआ है। मैंने भी पर्सनली एक स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर अप्लाई किया है। वैसे मिलना तो बहुत ही मुश्किल नजर आ रहा है क्योंकि पूरा अब इतना ज़्यादा सब्सक्राइब हुआ है तो पूरा लॉटरी बेसिस पर हमें मिलेगा, तो मिलना तो बहुत मुश्किल है। बाकी आगे देखते हैं क्या होता है। फिर दोस्तों रिटेल पोर्शन बत्तीस गुना के आसपास सब्सक्राइब हुआ है, रिटेलर्स ने भी काफी जबरदस्त सब्सक्राइब किया है। और दोस्तों एम्प्लॉय पोर्शन भी तेरह गुना सब्सक्राइब हो गया है, तो एम्प्लॉय पोर्शन के द्वारा भी जबरदस्त रिस्पॉन्स है। तो टोटल अगर देखा जाए तो एप्लीकेशन वाइज तो ये उनतीस, उनतीस से तीस गुना के आसपास एप्लीकेशन वाइज सब्सक्राइब हुआ है। तो मतलब अलॉटमेंट की जो चांसेस, ओवरऑल जो चांसेस बन रहे हैं सिर्फ तीन परसेंट, सौ में से तीन लोगों को इसका अलॉटमेंट मिलेगा, मतलब बहुत कम चांसेस बन रहे हैं विष्णु प्रकाश आर पुंगलिया के आईपीओ के अलॉट होने के। भले रिटेल कैटेगरी कह दो, एनआईआई कैटेगरी कह दो, क्यूआईबी कैटेगरी कह दो, किसी के अंदर भी अलॉटमेंट मिलने के चांसेस बहुत ज्यादा ही कम है। और दोस्तों आप लोगों ने किस किस कैटेगरी के अंदर अप्लाई किया है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। मैंने तीन लॉट रिटेल कैटेगरी के अंदर, एक लॉट स्मॉल एचएनआई कैटेगरी के अंदर अप्लाई किया है। आपकी कैटेगरी और लॉट्स मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों बात करें ग्रे मार्केट के प्रीमियम की तो पचास रुपए पर शेयर, डेढ़ सौ शेयर का लॉट है, तो करीबन पचहत्तर सौ रुपए हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब पचास परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। तो देखा जाए तो काफी बढ़िया डिमांड चल रही है इस आईपीओ की और लगातार बरकरार रहनी चाहिए। उम्मीद है कि लोगों को निराश नहीं करेगा ये आईपीओ। फिर दोस्तों कल की तारीख में एरोफ्लेक्स इंडस्ट्रीज का जो आईपीओ है इसका अलॉटमेंट स्टेटस आने वाला है। जैसा मैंने आपको कल बताया भी था कि भाई इसका अलॉटमेंट स्टेटस के बारे में जानकारी भी दी थी, भाई लिंक इन टाइम की वेबसाइट पर उनतीस अगस्त को इसकी ऑफिशियल डेट है। लिंक इन टाइम की वेबसाइट पर हमें इसका अलॉटमेंट स्टेटस देखने को मिलेगा। अगर मान लो लेट हो जाता है तो पहले क्रेडिट और डेबिट के एसएमएस आ जाएंगे, आपको भी पहले मिल जाते हैं तो आप हमें Instagram पर मैसेज करके बता सकते हैं। तो Instagram की लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। जो लोग भी पहले दस, आठ दस लोग बताएंगे तो उनके नाम वीडियो के अंदर फ्लैश कर दिए जाएंगे, या यूट्यूब पर भी हमें कमेंट करके आप बता सकते हैं, तो उन सभी के नाम वीडियो के अंदर फ्लैश कर दिए जाएंगे।
तो इसका भी ग्रे मार्केट का प्रीमियम सत्तर रुपए पर शेयर, एक सौ तीस शेयर का लॉट है, इक्यानवे सौ नौ हज़ार एक सौ रुपये हमें एक लॉट पर आज की तारीख में फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज अगर देखते हैं तो करीबन सिक्सटी फाइव परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है आज की तारीख में। अब कल देखते हैं कि एरोफ्लेक्स इंडस्ट्रीज के अंदर किस किस के भाग खुलते हैं, वो कल की तारीख में शाम तक हमें पता चल जाएगा। और कल मैं वैसे ही भी आपसे जुड़ा हुआ रहूंगा, Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए ताकि क्या है कि वहां भी कोई अपडेट वगैरह मिलता रहे आपको, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और फिर दोस्तों कल पिरामिड टेक्नोप्लास्ट का जो आईपीओ है उसकी लिस्टिंग होने वाली है। इसका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम बीस रुपए पर शेयर, नब्बे शेयर का लॉट है, अठारह सौ रुपए एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज बारह परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है। उम्मीद है कि इसी के आसपास हमें लिस्टिंग देखने को मिल जाए तो बढ़िया है, लोगों को लिस्टिंग अच्छा मिल जाए तो ये अच्छी बात है। जिन जिन लोगों को अलॉट हुआ है तो उम्मीद है कि भाई दस से बीस परसेंट जैसा हमें लिस्टिंग गेंस मिलना चाहिए आराम से, और नेगेटिव लिस्टिंग की उम्मीद नहीं है कि नेगेटिव लिस्टिंग होगी। डिमांड ठीक चल रही है तो वैसे ही हमें लिस्टिंग देखने को मिलनी चाहिए। और ये टी टू टी सेगमेंट मतलब ट्रेड टू ट्रेड सेगमेंट के अंदर लिस्ट होने वाला है, मतलब पाँच परसेंट के सर्किट लगेंगे। तो जो लोग भी नई एंट्री बनाएंगे तो इंट्राडे अलाउड नहीं होगा, तो उनको क्या है कि टी प्लस टू डेज बाद ही वो सेल कर पाएंगे, दो दिन बाद सेल कर पाएंगे। तो ध्यान से लीजिएगा, अगर लेना भी है तो क्या है कि इसके अंदर अपर सर्किट भी जल्दी लग जाते हैं, लोअर सर्किट भी जल्दी लग जाते हैं, तो इस चीज़ का आप ध्यान में रखिएगा। और बाकी लिस्टिंग डे स्ट्रेटेजी वाला वीडियो मैं बना चुका हूं, वो चैनल पर जाकर देख लीजिएगा या Telegram चैनल पर आपको मिल जाएगा, दूसरा या तीसरा वीडियो होगा आपको मिल जाएगा। बाकी कल मैं आपको Telegram चैनल पर भी अपडेट देता रहूंगा पिरामिड टेक्नोप्लास्ट को लेकर, तो फिर Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। फिर दोस्तों ऋषभ आईपीओ एक नया आईपीओ आ रहा है, तीस अगस्त को ओपन होने वाला है। इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम साठ रुपए पर शेयर, चौंतीस शेयर का लॉट है, दो हजार चालीस रुपए एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज तेरह से चौदह परसेंट का ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, तो अभी काफी कम चल रहा है, डिमांड देखे तो थोड़ी कम है, अभी अप्लाई करने के लिए थोड़ा सा रिस्की नजर आ रहा है। उसके रिव्यू का वीडियो आपको जल्दी ही मिल जाएगा। फिर दोस्तों दो SME IPO है जिनकी अभी डिमांड काफी अच्छी चल रही है, पचास परसेंट से ऊपर या पचास परसेंट के आसपास चल रही है, तो उनके बारे में भी जानकारी ले लेते हैं। मैंने आपको कहा कि जैसे ही कोई SME IPO की डिमांड आती है तो मैं आपको जानकारी दे दूंगा। तो सीपीएस एनएससी SME IPO उसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम तो नब्बे रुपए पर शेयर इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, छह सौ शेयर का लॉट है, तो करीबन चौवन हजार रुपए जैसा एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज करीब करीब अड़तालीस से पचास परसेंट के बीच में ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है, तो काफी बढ़िया डिमांड चल रही है इस आईपीओ की। ये कंपनी जो वुमन शेप वेयर वगैरह बनाती है, मतलब मैं आपको जानकारी दे दूंगा अगर रिव्यू वाला वीडियो पॉसिबल हो पाया तो। फिर दोस्तों एक और आईपीओ आ रहा है बेसिलिक फ्लाई स्टूडियो, वीएफएक्स स्टूडियो, जो मूवीज के अंदर वीएफएक्स के सीन होते हैं वो सारी ये बना के देती है, मतलब पूरा स्टूडियो है। इसके बारे में भी डिटेल में मेरा मन है कि इसके ऊपर रिव्यू वीडियो बना दिया जाए क्योंकि इसकी डिमांड बहुत जबरदस्त है। तो एक सौ चालीस रुपये पर शेयर, बारह सौ शेयर का लॉट है, एक लाख अड़सठ हजार रुपये जैसा एक लॉट पर फायदा बता रहा है। परसेंटेज वाइज एक सौ पैंतालीस परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, मतलब बहुत ही बम्पर इसका ग्रे मार्केट का प्रीमियम चल रहा है। अभी ये दोनों आईपीओ है जिनकी डिमांड सबसे ज्यादा चल रही है एसएमईज के अंदर। तो दोस्तों ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ऐसे और भी जानकारी रिलेटेड वीडियोस हमारे चैनल पर आपको मिलते रहेंगे। Telegram, Instagram और Free में Demat Account सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर।